प्रश्न है, भारत का मानक समय यानी स्टैंडर्ड टाइम कितने देशांतर का स्थानीय समय है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए इक्यासी डिग्री पूर्व देशांतर, ऑप्शन बी बयासी पॉइंट पाँच डिग्री पूर्व देशांतर, ऑप्शन सी पिचासी पॉइंट पाँच डिग्री पूर्व देशांतर या ऑप्शन डी सतासी डिग्री पूर्व देशांतर। अपना आंसर दीजिए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी बयासी पॉइंट पाँच डिग्री पूर्व देशांतर। अगला प्रश्न है, भारत की मानक समय रेखा किस शहर से होकर गुजरती है? आपके ऑप्शन हैं option A Jaipur, option B Kolkata, option C Allahabad या ऑप्शन डी अहमदाबाद। अपना आंसर दीजिए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी इलाहाबाद। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को जरूर लाइक करना और आने वाली वीडियो के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा ग्लेशियर कौन सा है? आपके ऑप्शन हैं option A Pindari, option B Gangotri, option C Yamunotri या ऑप्शन डी सियाचिन। नीचे ऑप्शन देखकर अपना आंसर दीजिए और आपको जितने प्रश्नों के उत्तर पता है उन्हें लिखिए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी सियाचिन। अगला प्रश्न है, भारत की सबसे बड़ी सुरंग जवाहर सुरंग कहाँ स्थित है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए जम्मू कश्मीर में, ऑप्शन बी महाराष्ट्र में, ऑप्शन सी पश्चिम बंगाल में या ऑप्शन डी उत्तराखंड में। अपना आंसर दीजिए और वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए जम्मू कश्मीर में। अगला प्रश्न है, कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर गुजरती है? आपके ऑप्शन हैं option A Haryana, option B Bihar, option C Himachal या ऑप्शन डी झारखंड। ऑप्शन देकर अपना आंसर दीजिए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी झारखंड। क्या आप लोगों में से कोई बता सकता है कि भारत में कर्क रेखा कितने राज्यों से होकर गुजरती है और उनके नाम? अगला प्रश्न है, अगर आपको पता है तो ज़रूर बताइए। अगला प्रश्न है, मन्नार की खाड़ी कहाँ स्थित है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए गुजरात के पश्चिम में, ऑप्शन बी तमिलनाडु के पूर्व में, ऑप्शन सी केरल के पश्चिम में या ऑप्शन डी कन्याकुमारी के दक्षिण में। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी मन्नार की खाड़ी तमिलनाडु के पूर्व में स्थित है। अगला प्रश्न है, खंबात की खाड़ी किसके बीच अवस्थित है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए कच्छ के रन से जामनगर तक, ऑप्शन बी राजकोट से जूनागढ़ तक, ऑप्शन सी भुज से जामनगर तक या ऑप्शन डी भावनगर से सूरत तक। अपना आंसर दीजिए और वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए।
इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी भुज से जामनगर तक। खंबात की खाड़ी भुज से जामनगर तक स्थित है। अगला प्रश्न है, भारत और श्रीलंका के बीच स्थित द्वीप का क्या नाम है? आपके ऑप्शन हैं option A Lakshadweep, option B Rameswaram, option C Nadrika या ऑप्शन डी म्यांमार। अपना आंसर दीजिए और फेसबुक पेज को ज़रूर फॉलो कर लीजिए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी रामेश्वरम। अगला प्रश्न है, कोंकण रेलवे किस पर्वत श्रेणी से होकर गुजरती है? आपके ऑप्शन हैं option A western Ghat, option B eastern Ghat या ऑप्शन सी नीलगिरी की पहाड़ियों से या ऑप्शन डी अरावली की पहाड़ियों से। अपना आंसर दीजिए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए वेस्टर्न घाट। अगर वीडियो अच्छी लगे तो आगे तक जरूर शेयर करें ताकि और लोगों तक भी ये प्रश्न पहुंच सकें। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सा है? आपके ऑप्शन हैं option A Howrah, option B Gorakhpur, option C Bandra या ऑप्शन डी मुंबई सेंट्रल। अपना आंसर दीजिए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी गोरखपुर। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना और आगे दोस्तों तक ज़रूर शेयर करना। और आने वाली वीडियो के लिए और डेली GK जीएस और करंट अफेयर्स पढ़ने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक पेज पर हैं तो फेसबुक को ज़रूर फॉलो कर लेना।